नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आकाश और मैं आप सभी का अपने YouTube channel A to Z study में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज की वीडियो में मैं आपको पढ़ाऊंगा Class 6 math में Chapter नंबर 10 Mensuration की एक्सरसाइज 10.1 का क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 2। तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन नंबर 1 है ये हमारा काफ़ी ज़्यादा आसान है। इसमें क्या दिया है, find the perimeter of each of the following figures, यानी कि नीचे मेरे इसमें क्या है, कई सारे फिगर्स यानी कई सारे डायग्राम दिए हुए हैं, आपको उन सभी के पेरीमीटर्स निकालने होंगे। तो देखो दोस्तों, मैंने आपको इससे पहले वाली वीडियो में पेरीमीटर यानी कि परिमाप क्या होता है, उसको कैसे निकाला जाता है, ये सब मैंने आपको सिखा दिया था। बट चलिए मैं आपको एक बार फिर से रिवीजन करवा देता हूँ। तो देखिए, किसी भी, किसी भी फिगर का अगर आपको पेरीमीटर, जिसको हिंदी में हम परिमाप कहते हैं, वो निकालना है तो उसके लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। बाहर की जितनी भी मेरी मेजरमेंट है उसको आपको क्या करना है, ऐड कर देना है। मतलब ये है कि कोई भी, जैसे कि मेरा ए वाला डायग्राम देख लो भाई, ए वाले के अंदर कैसा क्या बना है आपको उससे मतलब नहीं है, बाहर देख लो कितनी मेजरमेंट है और बस उसी को आप ऐड कर दो, आपका पेरीमीटर यानी कि परिमाप निकल आएगा। मतलब आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, बाहर के सारे नंबर सारी मेजरमेंट को जोड़ देना है। तो चलो भाई करना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग ए वाले को सॉल्व कर लेते हैं। तो क्योंकि पेरीमीटर निकालने हैं तो पहले आप लोग लिख लो पेरीमीटर, स्पेलिंग ये रही हमारी, ठीक है। और उसके बाद में आपको इन सभी नंबर्स को लिख के जोड़ लेना है। तो चलो जोड़ लेते हैं। तो फोर प्लस टू होता है मेरा सिक्स, छः में एक जोड़ दो हो जाएगा मेरा सात, सात में पाँच जोड़ दीजिए आप तो सात पाँच होता है मेरा बारह, ठीक है। इस तरीके से होगा। आपको पहले पेरीमीटर लिखना है, फिर बराबर का निशान लगा के सारे नंबर्स को उतार लेना है, फिर जोड़ करके उनका आंसर लिख देना है, ठीक। चलो जी, ये हो गया ए वाला। चलो अब बी वाले को सॉल्व कर लेते हैं। तो सेम चीज़ आपको इसमें भी करनी है, आपको लिखना है पेरीमीटर, फिर ये सारी मेजरमेंट आप उतार लीजिए और फिर इनको हम लोग जोड़ लेंगे। तो चलो भाई जोड़ लेते हैं। तो थर्टी फाइव, थर्टी फाइव, पैंतीस, पैंतीस होता है मेरा सत्तर यानी कि सेवेंटी, सेवेंटी में फोर्टी जोड़ दो तो हो जाता है मेरा वन हंड्रेड टेन यानी एक सौ दस, और एक सौ दस में तेईस जोड़ दो तो हो जाता है एक सौ तैंतीस। इस तरीके से वन हंड्रेड थर्टी थ्री सेंटीमीटर, ठीक है। ऐसे ही करना है आपको। चलो सी वाले पे आते हैं। तो सी में मेरी क्या है, पंद्रह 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 पंद्रह। तो आपको पहले पेरीमीटर लिखना है, फिर पंद्रह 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 करके आपको मेजरमेंट लिख लेनी है और फिर इनको जोड़ लेना है। तो फिफ्टीन प्लस फिफ्टीन होता है थर्टी, थर्टी में पंद्रह और जोड़ जो हो जाता है मेरा पैंतालीस यानी कि फोर्टी फाइव, और फोर्टी फाइव में आप पंद्रह और जोड़ दो तो ये मेरा हो जाता है सिक्सटी यानी कि साठ, ठीक है। तो सी वाले का आंसर हो गया मेरा सिक्सटी, ये रहा।
ठीक, चलिए अब आते हैं हमारे डी वाले पे। तो डी में मेरा चार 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 इस तरीके से मेजरमेंट दी हुई है। तो चलो भाई जोड़ लेते हैं। पहले आपको पैरामीटर लिखना है, फिर इन सब मेजरमेंट्स को लिखना है और फिर इनको जोड़ देना है। तो चार प्लस चार होता है आठ, चार और जोड़ दो हो जाएगा बारह, बारह में चार और जोड़ दो हो जाएगा मेरा सोलह, और चार और जोड़ दो तो हो जाता है मेरा बीस। ठीक है, ये हो गया डी वाले का आंसर। ठीक, चलिए अब हम लोग इसके ई और एफ को कर लेते हैं। तो ई वाले को पहले जोड़ लेते हैं। तो ई में one point sorry zero point five zero point five zero point five zero point five centimetre जोड़ने पे हो जाता है मेरा वन सेंटीमीटर। साथ ही में two point five two point five होता है मेरा फाइव, यानी कि पाँच और प्लस इसका एक छः सेंटीमीटर, छः में चार जोड़ दो हो जाता है दस, चार जोड़ दो हो जाता है चौदह और एक जोड़ दो तो हो जाता है पंद्रह, यानी कि ई का आंसर क्या आएगा फिफ्टीन सेंटीमीटर इस तरीके से। ठीक है, चलो अब एफ वाले को कर लेते हैं। तो एफ में आपको पैरीमीटर लिखना है, फिर ये सारी मेजरमेंट लिख लेनी है। ठीक, अब चलो जोड़ना शुरू करते हैं। तो वन प्लस थ्री हो जाएगा फोर, फोर में दो जोड़ दो फोर फाइव सिक्स, सिक्स में तीन जोड़ दो हो जाएगा नाइन, नाइन और ये हो गया thirteen, fourteen, fourteen plus three हो जाता है मेरा seventeen, seventeen eighteen nineteen, nineteen और तीन जोड़ हो जाएगा twenty two, twenty six, twenty five और twenty eight, thirty, thirty three, thirty seven, thirty eight, thirty eight हुआ था ना, हाँ, फोर्टी, फोर्टी थ्री, फोर्टी सिक्स और फोर्टी सिक्स में चार जोड़ दो तो हो जाता है पचास। देखिए आ, इस जोड़ने में कहीं पे कुछ गड़बड़ हुई है, क्योंकि इसका आंसर फिफ्टी आई थिंक नहीं फिफ्टी टू आ रहा था, हाँ फिफ्टी टू आ रहा था, फिफ्टी टू आ रहा है। ठीक है, तो जोड़ने में कहीं मिस्टेक हुई है। चलो एक बार फिर से हम लोग जोड़ लेते हैं। तो आ, कहीं से भी शुरू कर दो भाई, यहाँ से कर लेते हैं। तो चार पाँच आठ दस तेरह तेरह और ये सत्रह अठारह इक्कीस तेईस और छब्बीस तीस इकतीस चौंतीस छत्तीस thirty nine forty forty four और forty four forty four forty six forty nine fifty two. हाँ अब ठीक है, अब ठीक है, ठीक है, अब ठीक है। तो इसका कितना आ रहा है, इसका आ रहा है फिफ्टी टू। ठीक, नेक्स्ट है मेरा क्वेश्चन नंबर टू। क्या कह रहा है, the lid of a rectangular box of sides forty centimetre by ten centimetre is sealed all around with tape, what is the length of the tape required. देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, पहले इसको समझ लेते हैं। क्वेश्चन ये कह रहा है कि एक मेरा रेक्टेंगुलर शेप का बॉक्स है, ठीक है, उसकी मेजरमेंट मेरी दी है फोर्टी बाय टेन, ठीक, उसके, अ, उसको चारों तरफ से टेप से क्या करना है, सील करना है, यानी कि बंद करना है। तो आपको बताना है कि कितना टेप लगेगा। देखो एक चीज़ हमेशा ध्यान देना, क्वेश्चन में डायरेक्टली आपको वो नहीं कहेगा कि आपको क्या निकालना है। कई बार मेरे ऐसे ही क्वेश्चन आ जाते हैं जिसमें आपको मेजरमेंट दे दी जाती है और कहता है कि इस पर कोई मटेरियल लगेगा, बताओ कितना मटेरियल लगेगा, ठीक है ना, ऐसे बोल दिया जाता है। तो इस कंडीशन में आपको अपना दिमाग चला के समझना है कि भाई इस क्वेश्चन में ये मेरे से क्या निकालने को कह रहा है, ये मुझसे एरिया निकालने को कह रहा है कि ये मुझसे पेरीमीटर निकालने को कह रहा है। अब देखो भाई, जो टेप है, पहले आप मेरे को ये बताओ, जो टेप होता है वो आप बॉक्स के, मान लो ये मेरा रेक्टेंगुलर बॉक्स है, तो जो टेप है वो आप बॉक्स के बाहर ही तो लगाओगे, ऐसा तो नहीं कि ऐसे अंदर पोत दोगे, नहीं पोतोगे ना, कैसे लगाओगे, बाहर ही तो लगाओगे, है कि नहीं? बाहर लगाओगे कि नहीं लगाओगे? लगाओगे ना। तो आपको कितना टेप चाहिए होगा, उतना टेप चाहिए होगा जो कि मेरे बाहर के इस पूरे को क्या कर दे, कवर कर दे, है कि नहीं? इतना ही तो टेप चाहिए होगा। तो भाई बाहर की मेजरमेंट इसके लिए मुझे पता होनी चाहिए, और बाहर की मेजरमेंट कैसे निकालते हैं, पेरीमीटर का यूज करके, पेरीमीटर का यूज करके। यानी कि इस क्वेश्चन के अंदर मुझे क्या निकालना है, मुझे पेरीमीटर निकालना है, ठीक है। अच्छा एक और चीज, इस क्वेश्चन के अंदर जो मेजरमेंट है वो मेरी ऐसे दे रखी है, 40 सेंटीमीटर बाय 10 सेंटीमीटर, ठीक है। पहले तो इसका मतलब होता है 40 बाय 10, ये मेरी लेंथ होती है, ये मेरी ब्रेथ होती है, ठीक है। ये हमारा जनरली मेजरमेंट लिखने का तरीका होता है, ठीक। चलो जी, तो सारे डाउट क्लियर हो गए, अब चलो सॉल्व कर लेते हैं। तो भाई लैंग्वेज वाला क्वेश्चन है, हमेशा मैं आपसे कहता हूँ लैंग्वेज वाला क्वेश्चन जब भी आप सॉल्व करें तो अपनी तरफ से लैंग्वेज ज़रूर लगाएँ, और लैंग्वेज आपको क्वेश्चन से ही उठा के चिपका देनी है, ठीक है ना। तो फिर क्वेश्चन से ही लिख लो, तो आप चाहो तो पहले के लिए क्वेश्चन से लिख सकते हो। The lid of a rectangular box of sides 40 centimetre by ये 10 सेंटीमीटर की जगह पे आप एल और बी कर सकते हो, ठीक। चलो लिख लो, the lid of a rectangular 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 box box of L length कितनी है 40 और बी ब्रेथ कितनी है 10, ठीक है। क्या कह रहा है, is sealed by, ऐसे लिख लो, ऐसे समझने में आसान रहेगी, is sealed by tape, sealed by tape, ठीक है, सील्ड बाय टेप। नीचे डाल दो the Length of the length of tape required, tape required. तो अब आपको फॉर्मूला लगा देना है। मैंने आपको पिछली वीडियो में सिखाया था कि भाई पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल कैसे निकाला जाता है, याद है कि भूल गए? याद है कि भूल गए? चलो मैं लिख देता हूं यहाँ शॉर्ट में। तो भाई पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला क्या होता है? पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल का मेरा फॉर्मूला होता है टू ब्रैकेट में एल प्लस बी, ठीक है, याद रखना क्या है, टू ब्रैकेट में एल प्लस बी, जिसमें एल मेरा लेंथ है और बी मेरी क्या है, ब्रेथ है, जो कि हमने यहाँ पे ऑलरेडी निकाल रखी है। तो चलो रख दो इसको। तो टू ब्रैकेट में एल की जगह पे लिख दो भाई फोर्टी और बी की जगह पे लिख दो आप टेन, जोड़ लीजिए इसको। तो चालीस प्लस दस होता है मेरा पचास, ब्रैकेट खुलेगा, यहाँ कोई निशान नहीं है। जब भी ऐसी कंडीशन होती है कि भाई ब्रैकेट खुलता है और उसके बाहर कोई भी निशान नहीं होता है तो मेरा क्या है, मल्टीप्लाई लगता है। तो मल्टीप्लाई यानी इंटू फिफ्टी आप कर दो, तो टू फाइव ज़ा टेन और टू ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, ये हो गया मेरा इसका आंसर, ठीक है ना। मतलब ये है कि अगर सौ सेंटीमीटर का टेप है तो वो कंप्लीटली इस ढक्कन को, मतलब जो भी है ढक्कन बॉक्स जो कुछ भी है उसको कवर कर लेगा, ठीक। चलो ये था हमारा question number two. I hope आप लोग को ये दोनों क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर टू दोनों समझ में आ गए होंगे। नेक्स्ट वीडियो से हम लोग आगे के जो क्वेश्चंस हैं उनको लगाना शुरू कर देंगे। तो जाने से पहले दोस्तों मेरी आप लोग से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ये मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अब हम लोग मिलेंगे हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।